देखिए जो प्रोग्राम हम लूप की मदद से बनाते हैं वो सकता है उसको आप रिकर्जन से भी बना पाए लेकिन जो प्रोग्राम आप रिकर्जन से बनाते हैं उसे आप लूप की मदद से बिल्कुल बना सकते हैं यहां पर देख सकते हैं यह program उन्हें लिखा इसमें कई भी loop नहीं लगाया और यह program recursive nature का program है और फिर यहां से run करवाता हूँ उन्हें compile करवाया और फिर यहां से run करवा लेता हूँ तो यह run हो गया तो यह कुछ इस तरीके से run हुआ है और आप इस program में बार बार में दिखाना चाहता हूँ कि इसमें कहीं भी loop नहीं यूज़ हुआ है